तो दोस्तो मैं दिलिप सर्मा एक बार फिर आ गया हूँ आपके लिए एक नई जानकरी वाला वीडियो लेकर तो यह जो उपर केमिकल रखा हुआ है इसको बोन्टाइड बोलते हैं इस केमिकल से हमने इस पत्थर पर एक रीप चिपकाई है जिसकी मोटाई सवाइंची है उस इस रीप को चिपका कर आप हम इसमें डबल मोल्डिंग करेंगे डबल मोल्डिंग के लिए दोस्तो तयार हो जाईए और इसके लिए हमको सबसे पहले जो ब्लेड यूज होगी उसको बोलते हैं दोस्तो बूल ब्लेड यह जो ग्लाइंडर में लगी हुई है यह ब्लेड ब इसको हम ऐसे फोक मार के मिला देंगे ताकि वह खुरी उसमें लेवल हो जाए दोस्तों फिर बूल ब्लेट कंप्लिट होने के बाद दोस्तों नमबर आता है 46 नमबर का यह 46 नमबर बट्टी है इसे हमारे इलाके में सब काली बट्टी कहते हैं और इसे कुछ एमरी बट्टी भी कहते हैं यह बट्टी काफी बढ़िया काम की बट्टी है दोस्तों इस बट्टी से फिनिसिंग काफी हद तक आना स्टाट हो जाती है और दीरे दीरे अपने पत्थर के अंदर चमक चालू हो जाती है 46 नमबर को बहुत आराम से भुमाना पड़ती है और बहुत प्यार स चलानी पड़ती है एक एक दाना इस से आप फिनिस कर सकते हैं इसके बाद नमबर आता है दोस्तों 80 नमबर का अपन साथ नमबर यूज़ कर रहे हैं मगर 80 नमबर और भी बेटर रेती है उस 80 नमबर को इसके उपर फिर गुमाना पड़ता है तो ये 80 नमबर इसमें चल रही है ये 80 नमबर 46 नमबर की एकशा कम समय लेती है और ये काफी जल्दी उसको और चिकना करती है को 46 नंबर के बाद 80 नंबर चिकना करेगी 80 नंबर से भी जारा फिनिस फिर करेगी 120 नंबर दोस्तो इस 80 नंबर बट्टी को चलाने के बाद हम आपको बताते हैं ये देखिए 120 नंबर बट्टी ये बट्टी चलती है दोस्तो ये बट्टी पत्थर के सारे कुरे धागे जो उ सारे निसान मिटा देती है और इसको लगबग फिनिश कर देती है फिर अपन दो इस पंच बत्टियां यूज़ करेंगे 180 खेंए एक 120 और 1320 प्थर पूरी तरह उससे फिनिश हो जाएगा तो मैं आपको एक 120 नंबरrolle इस पंच बत्टी बताऊगा और फिर उसके बाद 320 बताना है तो यह इस बत्टी का काम कंप्लीट हो गया अब ये 120 नमबर 15 बट्टी ये 15 बट्टी चलेगी और इस 15 बट्टी से आप खुद ही देखिए पत्थर का कलर चेंज होना प्रारम हो गया पालिश तो उन बट्टी ने कर दी थी अब इसका मैं कलर लाना है कलर लाने के लिए ये 120 नमबर और ये 320 ये 320 आपको पूरी तरह पथर को फिनिश कर रहेगी दोस्तो आज के वीडियो में बस इतना ही कल फिर मिलेंगे एक नए यानकरी लेकर एक नए वीडियो में जै हिन दो